नमस्कार, एक नया मुद्दा अभी छाया हुआ है। ट्रिपल तलाक को 2019 में बैन कर दिया गया, उसके बाद अब बारी आ रही है talaq-e-hasan की, और Supreme Court में एक याचिका डाली गई कि इसे गैर संवैधानिक घोषित कर दिया जाए। और उस याचिका के जवाब में Supreme Court ने कहा कि हमें talaq-e-hasan उतना अनुचित नहीं लग रहा जितना ट्रिपल तलाक लगा था। तो हम जानेंगे आज के वीडियो में कि ट्रिपल तलाक या talaq e biddat के अलावा इस्लाम धर्म में तलाक लेने के नियम क्या है। तो इस वीडियो में talaq e biddat के अलावा मैं आपसे talaq-e-hasan और talaq-e ahsan के बारे में भी बात करूंगा, और फिर हम जानेंगे कि Supreme Court का फैसला इस बारे में ठीक है या नहीं। और आप अपने व्यूज कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपको यह पूरा सिस्टम कैसा लगता है। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज के वीडियो के अंदर और पूरा मामला एक बार देख लेते हैं। देखिए कि तीन तलाक के बाद अब talaq-e-hasan को गैर संवैधानिक या असंवैधानिक घोषित करने की मांग जो है वो उठ रही है कि Supreme Court को कहा गया कि आप talaq-e-hasan जो है इसे बैन कर दीजिए, इसे असंवैधानिक घोषित कर दीजिए। Supreme Court ने 16 अगस्त यानी कल उन्होंने बोला, इस मामले में पूरी जांच करी, सुनवाई करी और फिर उन्होंने कहा कि पहली नजर में अगर देखें तो talaq-e-hasan जो है वो उतना हमें अजीब नहीं लग रहा, वो अनुचित नहीं लग रहा है जितना ट्रिपल तलाक के बारे में कहा गया था या वो लगा था। इसमें आगे उन्होंने कहा कि ये तीन तलाक जैसा नहीं है, लेकिन याचिकाकर्ता जो है उनका तो ये कहना है कि भाई ये मनमाना है। मनमाना कैसे कि पुरुष जो है इसके अंदर पुरुष की चलती है, पुरुष जब चाहेगा वो तलाक दे देता है, तो उन्हें ये जो है मनमाना लगा है, लेकिन Supreme Court को नहीं लगा। तो हम आगे जानने वाले हैं talaq e biddat क्या होता है, talaq-e-hasan क्या है और talaq-e ahsan क्या है। फिर आप भी अपने व्यूज रख सकते हैं। ठीक है, तो पहले talaq e biddat पे चलते हैं ताकि आपके एग्जाम के लिए भी वो बहुत इंपॉर्टेंट है। 2019 में उसे बैन कर दिया गया था, तो पूछा जा सकता है। तो हम नॉलेज के साथ साथ थोड़ा सा एग्जाम वाला पॉइंट भी देखते चलेंगे। ठीक है, देखिए इस्लाम में जो है तीन तरीके के आप, आ, तलाक की बात होती है जनरली। एक है talaq e biddat, जिसे ट्रिपल तलाक कहा था। ठीक है, ये हो गया ट्रिपल तलाक, और ये talaq-e-hasan इसकी बात चल रही है अभी, और talaq-e ahsan के तीन तरीके हैं। सबसे पहले talaq e biddat की बात करते हैं भाई। देखो talaq e biddat 2019 में हम लोग गैर संवैधानिक घोषित कर चुके हैं इसको, क्योंकि बराबरी की बात नहीं करता था। फिर भी एक छोटे से में देख लेते हैं कि ये होता क्या है। इसमें क्या है, देखो पति द्वारा पत्नी को कहीं भी कभी भी जब वो चाहेगा, चाहे रात है दिन है शाम है सुबह है, कभी भी जब उसका मूड खराब हुआ, अमेरिका ने इराक पे बॉम्ब डाला, दिमाग खराब हो गया, पत्नी को फोन लगाया, बोला तलाक तलाक तलाक, ये लो हो गया तलाक, कोई रीजन नहीं है, हो गया। यही talaq e biddat था।
तो कभी भी तीन तलाक बोल देता, तलाक हो जाता था। तो इसे Supreme Court ने 2019 में गैर संवैधानिक बोल दिया था। अब इसमें जिन पति पत्नी का तलाक हुआ है, अगर वो फ्यूचर में वापस शादी करना चाहते हैं तो सबसे बुरा पार्ट यही था, दोबारा अगर आप शादी करना चाहते हो तो आपको हलाला प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। हलाला क्या होता था कि स्त्री की किसी और से शादी करवाई जाती, फिर वो जब आदमी जब उसको अपनी इच्छा से तलाक देता तो वो शादी कर पाती। तो इसका बहुत बुरा फायदा उठाया जाता, लोग उठाते थे गलत फायदा इसका कि किसी और से शादी करवाई गई, ज्यादातर मौलवी से करवाते। अब मौलवी जी देना ही नहीं चाह रहे तलाक, एक एक दो दो महीने, साल साल भर की, छह महीने बाद दूंगा मैं तो तलाक, तब तक वेट करते। तो औरत जो थी उसके साथ समानता बिल्कुल नहीं थी, उनको हलाला का जो प्रोसेस था उससे गुजरना पड़ता था, ठीक है। और 2019 के अंदर ये जो है कौन सा talaq e biddat या तीन तलाक या फिर ट्रिपल तलाक, इसे क्या कर दिया गया, इसे बैन कर दिया गया, इसे पूरी तरीके से गैर संवैधानिक घोषित कर दिया गया। अब हम चलते हैं talaq-e-hasan की तरफ, फिर बढ़ेंगे talaq-e-hasan. ओके, देखिए talaq-e-hasan तलाक लेने का ही एक तरीका है। इसमें क्या होगा कि पति और पत्नी जो तलाक लेना चाहते हैं, पति ने एक बार तलाक बोला है, इसमें तीन बार तलाक नहीं बोलेगा वो। इसमें क्या होगा कि पति एक बार तलाक बोलता है, ठीक है, पत्नी को बोलेगा तलाक। अब ये बात हो गई तो पति और पत्नी एक ही छत के नीचे रहेंगे, मतलब एक ही घर में रहेंगे लेकिन साथ नहीं रहेंगे, एक रूम में नहीं रह सकते। इसमें क्या होगा, तीन महीने तक पति और पत्नी एक ही छत के नीचे रहेंगे, लेकिन पत्नी से अलग रहना पड़ेगा पति को। इतना सा इसके अंदर ध्यान रखना है कि रहोगे एक घर में, एक रूम में नहीं रह सकते, अलग अलग रहो और प्रूव करो कि आप तीन महीने अलग रह सकते हो, तलाक ले लेना। ये थोड़ा मॉडरेट लगता है मुझे और अच्छा लगा ये तरीका। इसमें पति चाहे तो तीन महीने के अंदर दो लोगों को बुला के कि भाई हमारी लड़ाई जो है सॉर्ट आउट हो गई है। इसमें घर वाले भी कोशिश करते थे, उनके घर वाले सारे लोग मिलके समझाते कि देखो ऐसे लड़ो मत तुम लोग, लड़ाइयां तो सब में होती है ना, पति पत्नी ये सारी बातें समझाते उनको और कोशिश करते कि ये लोग फिर से साथ रहने लग जाए। तो तीन महीने तक आपको एक साथ रहना पड़ता, तो जहां तक मतलब ज्यादातर ये होता कि वापस से सुलह हो जाती, प्रॉपर तलाक नहीं होता। तो पति चाहे तो तीन महीने के अंदर अंदर क्या करता, दो गवाहों को मतलब दो लोगों को बुलाता और उनके सामने कहता कि भाई मैं तलाक वापस लेता हूं, जो मैंने बोला था शब्द तलाक का मैं वापस लेता हूं, हमें तलाक नहीं चाहिए, ये लो जी साथ रह लो, ठीक है, अच्छा तरीका है। या फिर एक और तरीका है कि दो गवाहों को बुलाओ या ना बुलाओ, सिंपल सी बात एक और कि आप दोनों फिजिकल हो जाओ फिर से, फिजिकल इंटीमेसी, ठीक है, सेक्सुअली पास आ जाओगे, तो बस ऑटोमेटिकली तलाक जो है वो वापस ले सकता था इस तरीके से, और तलाक नहीं होता था। और इसमें एक बहुत अच्छी चीज थी कि इसमें दोबारा शादी के लिए हलाला से नहीं गुजरना पड़ता था, या हलाला नहीं था, या दो मतलब एक पति और पत्नी है, उन दोनों की लड़ाई हो गई, पति ने बोला तलाक, अब दोनों घर एक ही घर में रह रहे हैं लेकिन छत एक ही है, रूम अलग अलग है, ठीक है, दोनों का गुस्सा ठंडा हो जाएगा, फिर से साथ आ जाएंगे, तलाक भी नहीं होगा ना हलाला होगा। ये काफी अच्छा सिस्टम है, तो ऐसे सिस्टम को बैन करने की जरूरत नहीं है। अच्छा है ना, तलाक होंगे ही नहीं, फालतू के केसेस नहीं बढ़ेंगे, तो ये तो ठीक था, इसको लेके बवाल हो भी नहीं रहा है। एक और मुद्दा है talaq-e-hasan, जिसको लेके याचिका लगाई गई है। अब talaq-e-hasan पे चलते हैं। देखिए talaq-e-hasan क्या है, इसमें क्या है कि इसमें भी आप एक बार में एक ही तलाक बोलोगे, मतलब आपने बोला कि मुझे तलाक चाहिए, ठीक है, या आपने बोला तलाक, ओके। अब पत्नी जो है, अब आप, अब आप एक छत पे नहीं रहोगे, पत्नी अलग रहेगी, पति अलग रहेगा, ठीक है। और हर महीने मतलब एक एक महीने के गैप पे आप जाओगे, एक महीना कंप्लीट आप जाओगे और पत्नी को तलाक बोल के वापस आ जाओगे। फिर एक महीने का वेट करोगे, इंतजार करोगे, घर पे जाके नॉक करोगे, पत्नी गेट खोलेगी, आप तलाक बोल के वापस आ जाओगे। इस तरीके का काम रहेगा। अब ये एक महीना क्यों रखा गया? एक्चुअली इसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल है, पीरियड्स एक महीने के बाद होंगे, आप जाओगे जब कंप्लीट हो जाएंगे तलाक बोलोगे, फिर वेट करोगे कि अगले पीरियड्स आए और वो खत्म हो तो आप फिर से जाओगे और तलाक बोलोगे। अगर आपने प्रॉपर तीन बार तलाक बोला तो आपका तलाक माना जाएगा, ठीक है। तो इसमें एक एक महीने के गैप से तीन बार तलाक बोलना होता है और इसमें हलाला का जिक्र है। प्रॉब्लम यहां है कि एक बार आपने तलाक ले लिया, दोबारा अगर शादी करना चाहते हो तो आपको हलाला के प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। आपको मतलब लेडी को, फीमेल को जो है हलाला के प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। और इसी को लेके जो है याचिका लगाई गई। इसमें कहा कि भैया महिलाओं को समानता कहाँ है यहां, कि आपने महिला मतलब पुरुष जब चाह रहा है वो तलाक दे पा रहा है, पुरुष जब चाह रहा है वो साथ में भी रह पा रहा है, ये हलाला औरतों को झेलना पड़ रहा है। तो इसके अगेंस्ट जो है याचिका लगाई गई। हालांकि Supreme Court ने मना किया अभी। तो talaq-e-hasan के खिलाफ जो लोग हैं उन्होंने बोला कि ये महिलाओं का इसमें कोई रोल ही नहीं है भाई, महिलाओं को तो एक तरह से कठपुतली बना दिया। इनका ऐसा कहना है कि पुरुष जब चाहता है तलाक दे देता है, जब चाहता है दोबारा वापस आ सकता है, ठीक है। प्लस वो कह रहे हैं कि ये गैर संवैधानिक है, संविधान के अकॉर्डिंग तो बिल्कुल नहीं है। देखो संविधान तो ऐसी बात करता ही नहीं है, तो गैर संवैधानिक तो हो ही गया ऑटोमेटिकली। और बोल रहे कि मनमाना है, पुरुष के हिसाब से चल रहा है, वो ऐसा बोल रहे हैं कि पुरुष के हिसाब से चल रहा है, पर अभी गैर संवैधानिक है या नहीं है वो तो Supreme Court डिसाइड करेगा ना कि संविधान के अकॉर्डिंग है या नहीं है। और समानता का जो अधिकार है कि औरत और पुरुष दोनों को बराबरी होनी चाहिए, इस अधिकार को आप यहां नहीं बिठा सकते। यहां पुरुष के पास में ज्यादा प्रायोरिटीज है, पुरुष जो है इनिशिएटिव लेता है यहां पे, औरतें थोड़ी सी साइडलाइन हो रखी है, ठीक है। स्वच्छंदता का जो अधिकार है, आपके जीवन जीने का जो अधिकार है आर्टिकल 21 के तहत, वो सब इससे अफेक्ट होता है। इन्होंने ऐसा कहा है याचिकाकर्ताओं ने। और Supreme Court का ऐसा कहना है कि ये ट्रिपल तलाक जैसा नहीं लगता है। तो Supreme Court ने कहा कि भाई महिलाएं अगर चाहे तो वो जो खुला के तहत तलाक ले सकती है। अब ये खुला क्या होता है? खुला में क्या होगा कि अगर कोई महिला चाहती है तलाक लेना, पुरुष चाहता है तो वो तो बोल देगा तलाक, लेकिन अगर महिला चाहती है तो उसे मांग करनी पड़ेगी पुरुष से कि आप मुझे तलाक दो। तो अगर पुरुष तलाक देता है तो ठीक है, नहीं देता तो महिला जो है वो शहर का काजी जो है, काजी के पास जा सकती है और उसे कह सकती है कि मुझे तलाक चाहिए, फिर काजी इसकी व्यवस्था करेंगे। तो Supreme Court ने कहा है कि भाई ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ पुरुषों को ही ज्यादा अधिकार है talaq-e-hasan में, अगर महिला को लगता है कि उसे तलाक चाहिए तो वो जो खुला व्यवस्था है, जो खुला तरीका है, उसके तरी-, आ, खुला मतलब खुला तलाक है एक तरह से, इस व्यवस्था के थ्रू जाके वो तलाक ले सकती है। इसमें क्या होगा, खुला तलाक में महिला शहर काजी के जरिए अपने पति से तलाक ले सकती है। हालांकि पहले वो पति से ही मांग करेगी कि आप मुझे तलाक दो, पति अगर नहीं मानता है तो वो काजी के पास जाएगी और काजी जाके उस तलाक, मतलब काजी फिर मीडियो, मीडियोकर बनेगा और उस तलाक को वो कंप्लीट करवाएगा, ठीक है। तो ये पूरा मामला था। अब इस मामले में आपको क्या लगता है कि talaq-e-hasan जो है वो ठीक है या नहीं है? मुझे ज़्यादा बुरा नहीं लगा है, उतना अफेक्ट मुझे भी नहीं लग रहा कि ये talaq-e-hasan जो है ट्रिपल तलाक जितना बुरा है। यहाँ फैसला इंस्टेंट नहीं हो रहा है, यहाँ पे भी देखो आप 3 महीने तो लग ही रहे, एक एक महीने के गैप पे, तो हो सकता है सुलह हो जाए। लेकिन प्रॉब्लम एक है कि तलाक अगर हो गया तो ये हलाला वाला प्रोसेस बेकार है, इसे यहां से हटा देना चाहिए। बाकी तो ठीक है, हम भी चाहते हैं कि तलाक ना हो, तो ये गैप वाला और talaq-e-ahsan तो बहुत ही ठीक है, ठीक है। तो ये तीनों मामले में Supreme Court का फैसला कुछ इस तरीके का था कि हम इसको ज्यादा तूल नहीं देना चाहते मामले को, और ये उतना अनुचित लगता भी नहीं है। अब आपको इस मुद्दे के बारे में क्या लगता है वो कमेंट में जरूर बताइए। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।